जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले जब आपकी एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाए और इंस्टॉल डाउनलोड होने के बाद इंस्टॉल हो जाए, इंस्टॉल होने के बाद लॉगिन हो जाए, लॉगिन होने के बाद Recharge करने का तरीका पहले वो देख लें कि Recharge किस तरह, मतलब जो एप्लीकेशन का Wallet Address है वो किस तरह लेते हैं। आपने एप्लीकेशन को ओपन करना है, ओपन करने के बाद आपने कहाँ जाना है, होम पे, या होम पे चले जाओ या मी पे चले जाओ, जहाँ मर्ज़ी चले जाओ, आपको ये Recharge की ऑप्शन यहाँ पे नज़र आएगी और होम पर भी आपको ये नज़र आएगी और यहाँ पे Recharge वाला मेन्यू यहाँ पर भी आपको नज़र आएगा। यहाँ पे कहीं पे भी क्लिक कर लो। उसके बाद आपने U S D T fast deposit channel पे क्लिक करना है। उसके बाद जितनी आप अमाउंट करना चाहते हो, मतलब जितनी अमाउंट आपके स्क्रीनशॉट में है उतनी अमाउंट आपने यहाँ पे मेंशन करनी है। और मेंशन करने के बाद जनाब आली फिर आपने क्या करना है, यहाँ पर Recharge अमाउंट पे क्लिक कर देना है। ये वाला जो कॉपी वाला एड्रेस है ना, ये कॉपी कर लेना है। ये तो हो गया एप्लीकेशन का Wallet Address कॉपी करने का तरीका। अब आपने कहाँ जाना है, जाहिर सी बात है पेमेंट या तो आप बाइनेंस से करोगे और या फिर आप किससे करोगे, आ, अपनी OKeX से करोगे। तो पहले मैं आपको बाइनेंस का तरीका बताता हूँ कि बाइनेंस में किस तरह करना। आपने बाइनेंस ओपन करना है और बाइनेंस ओपन करने के बाद आपने जाना है वॉलेट में, ठीक है। वॉलेट में जाने के बाद आपके पास यहाँ पे, मतलब मेरे यहाँ पे शो नहीं हो रहा तो मैं होम में जाऊँगा, पहले यहाँ पे अपना इसको बाइनेंस लाइट जो है वो एक्टिवेट करूँगा क्योंकि मेरे बाइनेंस में पेमेंट ज़्यादा पड़ी हुई है। तो मैंने यहाँ पे जाना है इस वाली ऑप्शन में, जो ये वाली ऑप्शन है यहाँ पर पहले ये तीन डॉट है, उसके बाद ये वाली ऑप्शन है, फिर ये वाली, सॉरी ये वाली ऑप्शन है। आपने यहाँ पे जाना है विड्रॉ पे। विड्रॉ पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे सर्च करना है U S D T. U S D T search करके फेट में नहीं आएगा, वो आएगा क्रिप्टो में। आपने क्रिप्टो में सर्च करना है। क्रिप्टो में सर्च करने के बाद U S D T, U S D T, अच्छा जी हमारे पास फेट में देखते हैं, ये आ गई यू एस डी टी। आपने इसको क्लिक करना है और क्लिक करने में यहाँ पे वो एड्रेस पेस्ट करना है जो आपने एप्लीकेशन का कॉपी किया था, यहाँ से पेस्ट कर दिया एड्रेस। यहाँ पे आपने नेटवर्क पे सिलेक्ट करना है ट्रॉन, क्योंकि यू एस डी टी और टी आर सी ट्वेंटी का पेयर बनेगा। यहाँ पे कंफर्म किया, कंफर्म करने के बाद आपने ट्वेंटी वन लिखने हैं डॉलर, क्योंकि ट्वेंटी वन डॉलर जब लिखेंगे तो एक डॉलर जो है वो डिडक्ट हो जाएगा आपका। और उसके बाद आपने विड्रॉ पे क्लिक कर देना है, उसके बाद कंफर्म विड्रॉ पे क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पे I have receive और कंफर्म पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपके पास दो कोड आएंगे, एक तो आपकी जीमेल पे कोड आएगा और एक आपकी मोबाइल नंबर पे कोड आएगा। दोनों कोड आपने इंटर करने, इंटर करने के बाद वो जो है विड्रा पे रिक्वेस्ट लग जाएगी। दो तीन पाँच मिनट बाद आपकी रिक्वेस्ट जो है वो अप्रूव हो जाएगी। और अप्रूव होने के बाद आपने क्या करना है, अपना बाइनेंस ओपन करना है। और बाइनेंस ओपन करने के बाद कहाँ जाना है, अपने वॉलेट में। और वॉलेट में जाने के बाद जो ये वाली ओवरव्यू है ना, यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ से ये देखो आपकी ये लास्ट जो विड्रा होगा वो यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक किया, ये आपकी स्क्रीनशॉट आ जाएगा। आपने ये टी एक्स डी ये वाला कॉपी करना है यहाँ से और स्क्रीनशॉट लेना है। यहाँ से स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपने व्हाट्सएप कर देना है। जैसे मैं इसको व्हाट्सएप कर रहा हूँ फ़िलहाल किसी को भी, जैसे कि यहाँ पर तौसीफ़ को मैंने व्हाट्सएप किया और मैंने यहाँ से पहले स्क्रीनशॉट मैंने व्हाट्सएप कर दिया, साथ में मैंने ये वाला जो कोड था टी एक्स आई डी ये भी मैंने पेस्ट कर दिया। अब पेस्ट करने के बाद मुझे ये दोनों चीज़ें अपनी उस क्या कहते हैं किसके ऊपर अब करनी है, एप्लीकेशन में। मैं जाऊँगा अपनी एप्लीकेशन में और एप्लीकेशन मेरी ये रही, जो मेरी जो मैंने T X I D copy किया था वो ब्लॉकचेन मैंने यहाँ पेस्ट करनी है, ठीक है, ब्लॉकचेन I D में। और प्लस के बटन पे क्लिक करके मैंने क्या कहते हैं यहाँ पर आ, मैंने दोबारा प्लस के बटन पे क्लिक किया, ब्राउज एल्बम पे क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यहाँ पे फ़ोटो पे क्लिक किया और मेरे पास यहाँ पे ये रहा स्क्रीनशॉट, मैंने इसको क्लिक किया और डिटरमाइन कर दिया। डिटरमाइन करने के बाद आपने क्या करना है, सबमिट, और सबमिट करने के बाद क्या कर देना आपने, कन्फर्म, मतलब है कि अभी ये मेरा Wallet Address यहाँ पे अपलोड हो रहा है, होने में टाइम लगता है। तो इस तरह आप अपने बाइनेंस से इस एप्लीकेशन में ट्वेंटी डॉलर का Recharge कर सकते हो। ये देखो अभी मेरी एप्लीकेशन जो वो स्क्रीनशॉट जो है वो अपलोड हो गया, मैंने सबमिट पे क्लिक कर देना है और कंप्लीट कर देना है। इस तरह ये तो एक तरीका है, आपने जब अपनी बाइनेंस से एप्लीकेशन पे Recharge करना है ट्वेंटी वन डॉलर। और अगर आप जो है Recharge करना चाहते हो क्या कहते हैं उसके अंदर OKX में, तो आपने OKX को ओपन करना है और OKX को ओपन करने के बाद जनाब अली, क्योंकि Wallet Address तो आपने कॉपी किया ही हुआ है, आपने एसेट्स पे जाना है। एसेट्स पे जाने के बाद आपने विड्रॉ पे जाना है, क्योंकि मेरी इसके अंदर अमाउंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। मैंने USDT search किया, यहाँ पर आ, मैंने सर्च पे क्लिक किया, USDT मैंने लिखा, USDT theatre में क्लिक किया और उसके बाद मैंने यहाँ पे फिंगरप्रिंट लगाया और लगाने के बाद मैंने यहाँ पर जो USDT ये वो ब्लॉकचेन आईडी जो मैंने कॉपी की थी एप्लीकेशन की, वो मैंने यहाँ पेस्ट कर, सॉरी मैंने एप्लीकेशन की आईडी ये कॉपी नहीं की, मैंने ये कुछ और कॉपी किया हुआ था। मैंने एप्लीकेशन की आईडी बाकायदा मतलब कि ये वाला एप्लीकेशन में जाऊँगा, USDT amount और यहाँ से कॉपी कर लिया और कॉपी करने के बाद मैं जनाब यहाँ पे उसको पहले पेस्ट कर दूँगा। मैंने इसको पेस्ट किया और यहाँ ये पेस्ट हो गई, ठीक है। उसके बाद मुझे यहाँ पे अमाउंट लिखनी है twenty one dollar. Twenty one dollar की इसकी फ़ीस ज़रा कम होती है बनिस्बत बाइनेंस से, क्योंकि बाइनेंस जो है एक डॉलर डिडक्ट करता है और ये कम कर रहा होता है। हमने सबमिट पे क्लिक कर देना है और क्योंकि मेरे पास बैलेंस नहीं है इसलिए OKX में, इसलिए मेरे पास यहाँ पे शो नहीं हो रहा। अदरवाइज़ मैं सबमिट पे क्लिक करता, मेरी जीमेल और मेरे मोबाइल नंबर पर कोड आता, कोड एंटर करता और कोड एंटर करने के बाद इस तरह जनाब मेरे OKX से मैं विड्रा अपने विड्रा कर लेता। उसके बाद स्क्रीनशॉट ले लेता, स्क्रीनशॉट और वो टी एक्स I D आपको मेल भी आती है, मतलब जो टी एक्स I D है अगर आपको स्क्रीनशॉट में नहीं मिल रही तो आप मेल में जाओ और मेल में जाने के बाद जो जीमेल आपकी लॉगिन है आपने उस पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद ये ये ट्रांजैक्शन आईडी, ये वाली आईडी आपने कॉपी कर लेनी है और कॉपी करने के बाद आपने वहाँ जाके अपने आ, इस एप्लीकेशन में यहाँ पे जाके आपने पेस्ट कर देनी है। ठीक हो गया, बात समझ में आ गई भाई। ये तो तरीका है आपने जो क्या कहते हैं एप्लीकेशन में अगर आपने Recharge करना है बाइनेंस से या OKex से, ठीक हो गया। अब उसके बाद अगली टूल क्या है कि अगर हमने अपना बाइनेंस या OKex जो है वो ऐड करना है अपनी एप्लीकेशन के साथ विड्रॉ के लिए, तो उसका तरीका क्या है भाई, आपने जाना है पहले आपने मी पे जाना है, मी पे जाने के बाद आपने विड्रॉ पे जाना है, विड्रॉ पे जाने के बाद आपने यहाँ पे लिखा होगा बिंड, बिंड योर करेंसी, आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है, जो करेंसी है उस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपने अपना Wallet Address किस तरह लेना है। अगर बाइनेंस का Wallet Address जैसे मेरा टी एन डी ये वाला कैसे हुआ है क्रिप्टो करेंसी, ये किस तरह ऐड करना, आपने यहाँ पे जाना है अपनी OKex में, OKex के बाद डिपॉजिट में जाना है, फिर डिपॉजिट के बाद आपने फिंगरप्रिंट लगाया और फिंगरप्रिंट लगाने के बाद आपने यहाँ पे सर्च किया यू एस डी टी, मैंने यहाँ पे U S D T search की, क्लिक किया, क्लिक करने के बाद U S D T R C twenty आ गया। ट्वेंटी आने के बाद ये वाला जो Wallet Address है, ये वाला Wallet Address ये आपने कॉपी करके जनाब अली अपनी इस एप्लीकेशन में यहाँ पे बिंड पे क्लिक करना है। पहले एप्लीकेशन ये Wallet Address पेस्ट करना है, फिर उसके बाद पासवर्ड लगाना है, फिर बिंड पे क्लिक करना है, फिर कंफर्म बिंड पे क्लिक कर, क्लिक कर देना है, तो वो आपका Wallet Address आपकी एप्लीकेशन के साथ अटैच हो जाएगा। फिर नेक्स्ट टाइम आपने जैसे आपने अमाउंट लिखनी है और पासवर्ड लिखना है और विड्रॉ पे क्लिक कर देना है, तो जो भी पेमेंट विड्रॉ होगी वो ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट बाइनेंस में आ जाया करेगी। ये तो है OKex को एप्लीकेशन के साथ अटैच करना विड्रॉ के लिए। अगर बाइनेंस को करना है तो जनाब बाइनेंस को ओपन करो और बाइनेंस को ओपन करने के बाद आपने जाना है वॉलेट में और यहाँ पे जाना है स्पोर्ट में, और स्पोर्ट में डिपॉजिट में जाना है और डिपॉजिट में जाने के बाद आपने यूएसडीटी पे जाना है और यूएसडीटी पे जाने के बाद आपने यहाँ पे टी आर सी ट्वेंटी इसको सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद जो ये वाला Wallet Address है, ये वाला Wallet Address आपने कॉपी करना है और एप्लीकेशन में जाने के बाद आपने विड्रॉ पे जाने के बाद जाना है और विड्रॉ पे जाने के बाद ये देखो मैंने ऑलरेडी इसमें ये बिंड बिंड किया हुआ है। आप इस तरह इसको कर सकते हैं। ये है सिंपल सा तरीका। एक तो मैंने दो तरीके बताए हैं कि अगर आपने एप्लीकेशन में Recharge करना है बाइनेंस से या OKex से, वो तरीका मैंने आपको बता दिया है। और दूसरा तरीका, अगर आपने अपने बाइनेंस या OKex को एप्लीकेशन से अटैच करना है विड्रावल के लिए, और वो वाला तरीका भी मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। और उम्मीद है कि अब आपको समझ आ गई होगी और काइंडली आपको मेरा दिमाग ना खाए।